दोस्तों, आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ कि लहंगे जो होते हैं वो घर पे हम कैसे वॉश करें। जनरली हमें dry clean करानी होती है और जिसकी कॉस्टिंग की बात करें अगर तो कई बार 400 500 तक लग जाते हैं। मतलब लहंगे भी बहुत महंगे होते हैं, उसकी ड्राई क्लीनिंग भी बहुत ज़्यादा महंगी होती है। तो लहंगे अगर आप घर पे वॉश करने चाहते हैं तो सबसे पहले तो आप अपने लहंगे की क्वालिटी को ज़रूर चेक करिए कि क्या वो घर पे वॉश करने लायक है या नहीं है। अगर घर पे वॉशेबल नहीं है, हैंड वॉश नहीं है वो, तो उसे ज़रूर dry clean करा लीजिए, क्योंकि लहंगे भी काफ़ी ज़्यादा महंगे होते हैं। लेकिन अगर ऐसा लगता है आपको कि ये घर पे इसको वॉश किया जा सकता है तो आप इसे ज़रूर घर पे वॉश कर लीजिए। दस से बीस रुपए में आपका पूरा लहंगा अच्छे से वॉश हो जाएगा। तो जैसे कि मेरा लहंगा यहाँ पे नेट का आप देख रहे हो और इस पर धागे की भी कढ़ाई है, तो ये इजीली घर पे वॉश हो सकता है। तो आज मैं बताऊंगी कि जो जैसे लहंगे पे केन केन वगैरह भी लगे रहते हैं, केन जो लगी होती है काफ़ी ज़्यादा हैवी होती है और नॉर्मल बकेट में अगर हम डाल के धोना चाहें तो वो नहीं धुल पाता है। तो किस ट्रिक से हम उसे धोएं, क्योंकि ये मतलब मशीन पे धोना बिल्कुल भी पॉसिबल है ही नहीं, ख़राब हो जाएगा उससे लहंगा। तो आज हम बताएंगे आपको कि हैंड वॉश कैसे कर सकते हैं, क्या प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो, दोस्तों, आपको जो प्रोडक्ट यूज़ करना है वो ईजी ईजी जो है बहुत अच्छे से कपड़ा साफ़ करता है। ये वही ईजी है जिससे हम विंटर के जो स्वेटर्स वगैरह हैं वो साफ़ करते हैं। तो कोई भी अगर आपकी नेट का कोई साड़ी वगैरह भी गंदी है तो भी आप इससे साफ़ करके देखिएगा, बहुत अच्छे साफ़ होता है। नाइन्टी फाइव रुपीज़ का ये हाफ़ लीटर का बॉटल है। अब इसको आपको ले लेना है और जैसे कोई भी डेलिकेट कपड़े, पार्टी वेयर कपड़े, उसको भी आप इससे वॉश कर सकते हैं।
एंड दोस्तों, अब क्या करना है, हमें चार से पाँच लीटर पानी लेना है। आप थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं अगर आपका लहंगा बहुत ज़्यादा फ्लेयर दे रहा है तो पानी अपने अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। हाफ बकेट मैंने यहाँ पे लिया है और उसके बाद मैंने इसमें चार ढक्कन इजी का जो ढक्कन था उससे मेज़र करके चार ढक्कन मैंने इस पर डाल दिया है इजी को। और इस तरह से पानी में उसको अच्छे से मिला लेना है। तो आप देखेंगे तुरंत फेन बहुत ज़्यादा नहीं आएगा, लेकिन बाद में जब इसमें अभी सबसे पहले तो मैंने दुपट्टा और चोली ही वॉश किया है, तो सबसे लहंगे का मैं आपको बाद में अभी बताती हूँ कैसे वॉश करना है। तो आप मतलब तीन से चार मिनट आप इस तरह से हिलाएंगे ना तो आप देखेंगे कि कोई ब्रश नहीं लगाना, कुछ नहीं करना और पानी कितना ज़्यादा डर्ट यहाँ पे हो गया है। मैंने इस लहंगे को सिर्फ एक बार पहना है और कोई ख़ास मतलब इसमें ब्रश वगैरह नहीं चलाना है। मैंने एक हाथ में भी कैमरा भी पकड़ा हुआ है, सिर्फ हाथ से इस तरह हिलाया और आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा डर्ट जो है इस पानी में आ गया है। और अब इस लगभग ये वॉश हो चुका है और अब इसे हम साफ़ पानी में डालेंगे। और ये जो हाँ ये जो इजी का पानी है ना दोस्तों, इसको फेंकने की ज़रूरत नहीं है। अभी ये काम करेगा, जब तक इसमें फेन रहेगा तब तक ये वर्क करेगा। तो आप जैसे पुराने कोई कपड़े वगैरह हैं तो वो भी आप डाल सकते हैं, पुरानी स्वेटर वगैरह इसमें। और हाँ, अब ये जो हमारा लहंगा है इसको मैंने एक साफ़ पानी में डाल दिया है और अगेन हाथ से हिला हिला के ही धो रही हूँ। और आप देख सकते हैं इसमें भी काफ़ी ज़्यादा डर्ट और जो इजी का फेन था वो काफ़ी ज़्यादा छूट चुका है। तो इसके बाद हम एक सेकेंड वॉश लेंगे। तो सेकेंड टाइम भी आपको आ, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे जो पुराने स्वेटर वगैरह है ना उनको डाल दिया है, तो वो भी अभी जो हमारा इजी का जो बचा हुआ था उसमें डाल दिया, मतलब सेकंड वॉश मैं इजी वाले पानी पे कर रही हूँ।
और यहाँ पे नए पानी पे जो लहंगा और जो दुपट्टा और चोली था उसको वॉश कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं सेकेंड वॉश में ही पूरा जो फेन है वो पूरा निकल जाएगा और बस आपको हिला हिला के धोना है। तो ये आप देख सकते हैं, अब देखिए पानी बिल्कुल साफ़ सुथरा अब निकल रहा है और कोई फेन भी नहीं आ रहा है, इसका मतलब ये वॉश हो चुका है। एंड दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगी कि लहंगे को कैसे हम बकेट के अंदर वॉश कर सकते हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी हैवी केन इसमें लगी हुई है, तीन से चार परत का अस्तर वगैरह भी लगा हुआ है, इस पर लाइनिंग लगी हुई है। तो इसको अगर हम सोचें एक बार में अच्छे से वॉश कर दें या फैला के ऐसे ही वॉश करेंगे तो अच्छे से वॉश नहीं होगा, ज़मीन पे भी रखेंगे सिर्फ प्रोडक्ट बह जाएगा लेकिन ये साफ़ नहीं होगा। तो इसको साफ़ करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले नीचे वाला जो पार्ट है ना उसको ले लेना है, जो केन वाला पार्ट है, और उसको इस तरह से जो इजी वाला पानी है उस पर एक नया पानी भी आप बना सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा डर्ट हो गया था वो। तो इस तरह से आपको डिप कर देना है, सिर्फ हाफ लहंगा ही डिप करना है और इस तरह को आपको घुमा घुमा के इसको अच्छे से वॉश करना है। इससे आपकी केन नहीं ख़राब होगी और नीचे जो बकरम वगैरह लगी होती है, अच्छी खासी चौड़ी होती है, वो भी ख़राब नहीं होगी। और उसके जब नीचे का अच्छे से साफ़ हो जाए तो आप ऊपर का हल्का सा इस तरह से डिप कर सकते हैं और जो इस पार्ट को आप हाथ से भी ईज़िली धो सकते हैं क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा पतला रहता है। और इसके बाद आपको जो वॉश करना है वो सेम ट्रिक से ही करना है। तो दो बार आप पानी को चेंज कर लीजिए और सेम तरीके से जैसे हमने लहंगे को वॉश किया है उसी तरह से हम लहंगे को उसकी जो इजी है उसका जो फेन है उसी तरह से हटा देंगे और उसको ड्रेन आउट भी कर लेंगे। और मैं अभी आपको दिखाती हूँ, यहाँ पे मैंने क्लिप वगैरह से फंसा दिया है, केन लगी है, काफ़ी हैवी है, एक तरफ ये गिर रहा था तो क्लिप ज़रूर लगा दीजिएगा इसमें। और अभी मैं आपको दिखाती हूँ इसकी जो नीचे की डर्ट थी, बिल्कुल लाइट कलर का लहंगा एक बार पहना है लेकिन नीचे काफ़ी ज़्यादा इस पर मिट्टी वगैरह पहले लगी हुई थी और इसको बस हल्के हल्के हाथ से, हाथ भी मैंने थोड़ा सा लगा दिया था ताकि ये मिट्टी नीचे की छूट जाए। फिर भी अब थोड़ा सा देखो यहाँ पे लगी रह गई, पर आप अच्छे से इसको थोड़ा सा हाथ लगा के साफ़ करेंगे तो इसलिए साफ़ हो जाएगा। लेकिन इतनी ही मिट्टी ये पूरे में नीचे पे लगी हुई थी और ये काफ़ी अच्छे से साफ़ भी हो गया और नेट जो थोड़ी थोड़ी डर्टी डर्टी कलर हो जाता है वो भी अच्छे से साफ़ हो गया। इसका दुपट्टा भी बहुत अच्छे से साफ़ हो गया और मैंने इसको सूखने के लिए रख दिया है। नॉर्मल सुखाने के बाद आप इस पर चाहें तो इसकी अस्तर वगैरह पे आयरन भी कर सकते हैं।